नमस्कार मित्रों, दो दिन परीक्षा आपकी हो चुकी है 28 जून को और 29 जून को। आ, इसमें अगर मैं बात करूँ 28 जून की और 29 जून की, तो 28, पहली बात तो हम माफ़ी चाहते हैं कि हम वीडियो नहीं बना पाए, कुछ कारण थे, और आज हम बता रहे हैं 28 जून को जो परीक्षा हुई है इसमें कुछ दिक्कतें आई हैं। अब वो दिक्कतें चाहे तो ये समझ लीजिए कि सॉफ्टवेयर अच्छे से काम नहीं कर रहा था, और चाहे ये समझ लीजिए कि जो लोग पहले दिन गए उन्हें अंदाज़ा नहीं था कि सॉफ्टवेयर किस तरह से काम कर रहा है, तो दिक्कतें आई हैं। ठीक, 29 तारीख को दिक्कतें कम आई हैं, जो मेरी आप लोगों से बात हुई है, लगभग उनतीस तारीख को तो आई नहीं है, सब लोगों ने अच्छा काम किया है। और इसमें 28 तारीख को भी उन लोगों को दिक्कतें आई हैं जिन लोगों ने हमारी बातों पर ध्यान नहीं दिया। हमने अपनी जो वीडियो बनाई थी, कॉल लेटर आने के बाद जो वीडियो बनाई थी, और उससे पहले भी जो वीडियो बनाई है पहले, उसमें हमने क्लियर कहा था कि जब आप टाइप करेंगे तो टाइप करते समय पहले मिनट में आपको बड़े आराम से टाइप करके चलनी है। ये बात हमने बताई थी, अब वीडियो पढ़िए, आप देख सकते हैं। और उसमें कुछ बच्चों ने हमसे पूछा था कि साहब सॉफ्टवेयर पे टाइप है कि एम एस वर्ड पे टाइप है, तो मैंने कहा था ये तो क्लियर मैं नहीं कह सकता कि सॉफ्टवेयर पर है या फिर एम एस वर्ड पर है, लेकिन मैंने आपको ये सजेस्ट किया था कि आप सॉफ्टवेयर के भरोसे ना रहें, अधिकतर आप एम एस वर्ड पर टाइप करें। और उसके साथ ये भी कहा था कि आप जितना हो सके उतना कम आप बैक स्पेस का यूज कीजिए, क्योंकि बैक स्पेस जितना ज़्यादा आप यूज करोगे उतना आपका हाथ डगमगाएगा। ठीक, ये मैंने कहा था। दूसरी बात मैंने आप लोगों से कही थी कि आप जब पहले मिनट में टाइप करेंगे, पाँच मिनट की टाइप है, जब आप पहले मिनट टाइप करेंगे तो बड़े आराम से आपको टाइप करनी है। ऐसा नहीं, हमारी टाइप मान लो हम घर टाइप करते थे तो हमारी 45 वर्ड प्रति मिनट आ रही थी, है ना, 45 वर्ड प्रति मिनट टाइप आती थी। अब जब हम एग्जाम में बैठ रहे हैं तो एग्जाम में हम क्या काम कर रहे हैं, एग्जाम में हम चाह रहे हैं कि हम 45 की टाइप लेके चलें। हमारे मन में ये हो रहा है कि मैं सबसे ज़्यादा से ज़्यादा टाइप निकालूं। तो आप जब ज़्यादा तेज़ी से हाथ चलाने की कोशिश कर रहे हैं तो आपकी टाइप बिगड़ जा रही है, और ये टाइप नहीं बिगड़नी चाहिए। ये टाइप कब सही जाएगी? ये टाइप सही तब जाएगी जब आप पहले मिनट बड़े आराम से टाइप करें। आपको एक मिनट में 25 शब्द छापने हैं तो 25 से आप 30 छापिए बस। आप ऐसा क्यों सोच रहे हो कि मैं 45 से 50 शब्द छापना चाह रहा हूँ? भाई इसी चक्कर में आप गड़बड़ हो रहे हो। आप जो है यही सोच के चलो कि पहले मिनट में आप 25 से 30 वर्ड छाप सको, और छोटे-छोटे शब्द आ रहे हैं, बड़े नहीं आ रहे हैं, तो आप ये कोशिश करके चलो कि 25 से 30 वर्ड आपके पहले मिनट में छप जाएं। जब आपके पहले मिनट में 25 से 30 शब्द छपेंगे, ये मान लीजिए 25 ही छपे, तो अगले मिनट आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा। जब कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा तो आपके हाथ स्वतः ही अच्छे से काम करेंगे। अच्छे से काम करेंगे तो आपकी स्पीड खुद ही ज़्यादा जाएगी। अब पहली मिनट में जब आप बहुत तेज़ी से कर रहे हैं और एक शब्द जहाँ गलत हो रहा है फिर उसको ठीक करने में आपको टाइम लग रहा है, तो फिर आप होपलेस हो जा रहे हैं। जब होपलेस हो रहे हैं तो आपकी गलतियाँ और ज़्यादा जा रही हैं, ये दिक्कतें आ रही हैं। तो आप पहले मिनट में जब आप टाइप कर रहे हैं, अच्छा ये बातें आपको 29 तारीख के बैच में आयोग वालों ने खुद बताई हैं, 28 तारीख को उन्होंने ये बातें नहीं बताई, जिसमें सबसे ज़्यादा आप लोगों को दिक्कत आई। और जिन लोगों ने हमारी वीडियो देखी थी और हमारे कहे अनुसार चले, जैसी मेरी बात हुई थी, बहुत सारे दो चार भाइयों से बात हुई, तो उन्होंने कहा भैया जैसे आपने कहा था कि पहले मिनट बहुत आराम से टाइप करनी है, तो उन्होंने आराम से ही टाइप की और वो आराम से अपनी शब्द निकाल के भी आए हैं। 180 80 200 200 शब्द वो निकाल के आए हैं। आप लोगों को करना यही है, जिनका एग्जाम अब आगे को है, आप वीडियो पर ध्यान मत दो, बहुत सारी वीडियो ऐसी आ रही है, आप नेगेटिव बातों पर ज़्यादा ध्यान देते हो, पॉजिटिव पे कम देते हो। पॉजिटिव बात हमने आपको बताई थी कि आप जब पहले मिनट टाइप करोगे तो बड़े धीरे से टाइप करनी है, तो आपने उन बातों को ध्यान नहीं दिया, आप उन बातों पर ध्यान दे रहे हो कि स्पीड बहुत तेज़ी से निकालनी है। भैया 125 शब्द आप निकाल दोगे तो 25 नंबर मिल जाएंगे, ये सही होने चाहिए। अब इसमें आप 150 निकाल दो, अभी इस 150 में से 125 तो सही होंगे ही, ऐसा थोड़ी है सारे गलत छाप दिए होंगे। अब 125 में से मान लो किसी ने कम शब्द छापे हैं, मान लो 125 ही छापे और उसमें भी 5 गलत हो गए, तो क्या पता फेल हो जाए, मुझे लगता है कि फेल हो जाएगा। तो आप इन चीज़ों पर ध्यान क्यों देते हो कि इतने कम छापूंगा तो मैं फेल हो जाऊंगा? आप आराम से टाइप करो, आपको दिख रहा है 125 शब्द कोई ज़्यादा थोड़ी होते हैं, 25 शब्द एक मिनट में छापने हैं, तो आप 25 मिनट शब्द ही छापो, जब दूसरे पहले मिनट में 25 ही छापो। अब ये भी नहीं है कि आप गिन के 25 छापो, इतने धीरे चल जाओगे 20 की स्पीड आए पहले मिनट में। अगर आपकी 45 स्पीड है तो आप तेज़ी से टाइप क्यों कर रहे हो, आप धीरे टाइप करो ना, ज़्यादा से ज़्यादा 30 शब्द छापो, ऐसे ही लेकर चलो। फिर अगले मिनट में ये 30 से 35 खुद हाथ पहुंच जाएगा, जब हाथ सेट हो जाएगा। देखिए होता क्या है, जिन कीबोर्डों पर आपने घर प्रैक्टिस की है वो कीबोर्ड और तरह के हैं। जब आप कंप्यूटर लैब में वहाँ एग्जाम हॉल में जा रहे हैं तो वो कीबोर्ड दूसरे हैं। दूसरे का मतलब ये नहीं कि वो किसी लोहे के बने हुए हैं या फिर फॉर्म के बने हुए हैं, कीबोर्ड वो भी वही हैं, लेकिन वो कीबोर्ड बिल्कुल नए हैं, बिल्कुल नए। उनको आप जैसी की पे हाथ रख रहे हो ना, वो तुरंत व्यंजन को छाप रहा है, तेज़ी से छाप रहा है। अब आपने जो घर टाइप किए वो बिल्कुल नए नहीं थे और वो कुछ दिन चले हुए कीबोर्ड थे, तो वहाँ पर दिक्कत ही आ रही है। बिल्कुल नए कीबोर्ड हैं, जैसी की दबा रहे हो तुरंत छप रहा है वो, तो आपको अंदाजा ही नहीं लग रहा। एक बार छापा था आपने, दूसरे पर जरा सी उंगली आपकी गलती से मान ले किसी उस पर आपकी उंगली लग गई, वो दूसरा छप गया गलत, ये भी दिक्कत आपको आ रही है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि आप लोग बिल्कुल धीरे से आप टाइप करके चलिए। जिन लोगों ने हमारी कही कही बात का ध्यान रखा और उन्होंने धीरे से टाइप की, वो लोग पास होके आए हैं, फेल कोई नहीं हुआ है। जो लोग बेचारे होपलेस हो गए हैं वो भी परेशान ना हो। अभी तो कमेटी बनेगी, जो आयोग वालों ने बताया है, उन्होंने बताया कि गलती पर, शॉर्ट हैंड की गलती पर या फिर टाइप में नंबर वो कैसे देंगे, इस पे एक कमेटी बनेगी। एक कमेटी बनने के बाद डिसाइड होगा कि किसको कितने नंबर दिए जाएंगे, कितनी गलतियां माफ़ की जाएंगी, कितना नंबर वो कैसे देंगे। तो ये कमेटी बनेगी। आप तो अपना बेस्ट करने की कोशिश कीजिए। और मैंने आपका मनोबल बढ़ाने के लिए आपको ये बताया था कि आपने बहुत अच्छी तैयारी की है और ये भी बताया था कि जिस टीचर ने आपकी तैयारी कराई है बहुत अच्छे टीचर ने आपकी तैयारी कराई है। ठीक, कोई भी अपने मन में ये मत सोचो कि मेरी तैयारी खराब हुई है, किसी की तैयारी खराब नहीं हुई है। और नसीब आपका बड़ा अच्छा है कि आपको तीन महीने एक्स्ट्रा मिल गए थे। तो जो लोग अपने मन में निगेटिव बातें रखे बैठे हैं वो निगेटिव बातों से बाहर निकलो, पॉजिटिव आइए। इतनी भरी भारी टाइप नहीं आ रही है, आप जब घर निकालते हैं तो वहां भी निकल सकती है। बस ज़रूरत है अपने आत्मबल को पहचानने की। आप सारे हनुमान हो, कोई भी हनुमान से कम नहीं है। बस ज़रूरत आपको जामवंत की है। आप उन जैसे रावणों से बचिए जो वीडियो बना बना के डाल रहे हैं। किसी लड़की ने बताया कि सर मेरी टाइप तो इतनी बुरी गई, वहाँ पे जो है सॉफ्टवेयर काम नहीं कर रहा है और उन्होंने मैटर नब्बे का बोल दिया, मेरी शब्द समझ में नहीं आए हैं। आप उन बातों पर ध्यान देने लग जाते हो। शब्द कौन सा समझ नहीं आता है, शब्द वो समझ नहीं आता है डिक्टेशन देते समय। मेरे सामने भी, मुझे भी दस साल पढ़ाते पढ़ाते हो गए, मैं भी बताऊं, मेरे सामने भी जब कोई नया बच्चा आता है और मैं कोई डिक्टेशन दे रहा होता हूँ तो कभी-कभी किसी बच्चे को शब्द समझ नहीं आता और वो बाद में कहता है कि सर आपका शब्द समझ नहीं आया। क्यों नहीं आया? क्योंकि आपने वो शब्द पहली बार सुना। कोई शब्द अगर पहली बार सुना है तो हो सकता है वो फिसल जाए, आपके माइंड से फिसल जाएगा। दूसरी बात, शॉर्ट हैंड में एकाग्रचित होने की सबसे बड़ी दिक्कत है। आप अगर एकाग्रचित होकर के आपने मैटर नहीं लिखा है तो शब्द आपके फिसल ही जाएंगे। तो कोशिश कीजिए, कॉन्सेंट्रेट बनाइए उस पर बिल्कुल। जब वो डिक्टेशन बोल रहा है तो आप बिल्कुल पूरा ध्यान आपका डिक्टेशन पे होना चाहिए कि वो शब्द क्या बोल रहा है। ठीक है, एक एक अगर शॉर्ट हैंड में शब्द नहीं भी लिखा जाएगा ना आपके, तब भी वो आपको याद रहेगा पाँच मिनट तक कि एक शब्द था वो मुझसे लिखा नहीं गया। समझ गए आप मेरी बात? तो एकाग्रचित होकर के तैयारी कीजिए, तैयारी का एग्जाम दीजिए, ठीक है। और मैं फिर बता रहा हूँ, आप सारे हनुमान हो, आपको आपके बल को याद दिलाना है बस, आपको जामवंत की आवश्यकता है और किसी की आवश्यकता नहीं है। जिन लोगों ने सिर्फ स्पीड स्पीड बढ़ाई और उन्होंने तरीका नहीं सीखा कि मुझे पहले मिनट में कैसे टाइप करनी है, वो लोग बेचारे थोड़ा धोखा खा गए हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि वो फेल हो जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। कमेटी बनेगी, वो किस तरह से नंबर देंगे ये बाद में तय होगा। तो मेरा कहने का मतलब ये है, जैसे थ्री इडियट फिल्म देखी है ना, आमिर खान कहता है कि एजुकेटेड होने की ज़रूरत नहीं है, ट्रेंड होने की ज़रूरत है। तो आप लोगों ने तैयारी तो की, कुछ लोगों ने 45 से 50 तक की स्पीड ले ली, लेकिन वो ये नहीं सीख पाए कि पहले मिनट में जब मैं टाइप करूंगा तो मैं बहुत आराम से धीरे धीरे टाइप करूंगा, और जब दूसरे मिनट में आऊँगा तो वो खुद मेरा हाथ तेज़ी से चलने लग जाएगा। जब पहले मिनट में हम सद के चलते हैं, अच्छे से हाथ चलता है, दूसरे मिनट में हाथ खुद ब खुद तेज हो जाता है। और ये बात हमने वीडियो में अपने बताई थी, ठीक। खैर कोई बात नहीं, सब नसीब है। और आप ये ऐसे नाराज़ मत होइए कि आप आ, आपका पेपर हो गया, आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, फिर कहें सर हम तो बड़े परेशान, हम तो फेल हो गए। फेल कोई नहीं हुआ है, ये तो रिजल्ट आएगा तब पता चलेगा। कमेटी बनेगी, उन्होंने कहा है कि कमेटी बनाएंगे, कैसे नंबर देनी है और किसको पास करना है, किसको फेल करना है, मतलब किसको कैसे नंबर दिए जाएंगे, ये बात की बात है, ठीक। तो अब अब जिन लोगों का एग्जाम है वो लोग पहले मिनट में टाइप बड़े आराम से कीजिए भैया।
टाइप में पास होना बहुत ज़रूरी है आपका, क्योंकि मुझे जिस तरह की बातें आ रही हैं, मुझे लग रहा है कि टाइप में आप लोग ज़्यादा परेशान हो, शॉर्ट हैंड में कोई परेशान नहीं है। और शॉर्ट हैंड में भी अभी तक जो डिक्टेशन बोली है वो बहुत सिंपल है। हमने अपनी वीडियो में हमेशा कहा कि सिंपल वीडियो मतलब सिंपल डिक्टेशन आपको मिलेंगी, कोई भी भारी शब्द नहीं मिलेगा। चार बैच अब तक चले गए, 28 तारीख को दो बैच और 29 तारीख को दो बैच। चारों बैच में किसी बच्चे ने ये नहीं कहा कि डिक्टेशन बहुत भारी बोली, सबने कहा कि बिल्कुल आराम से थी और सही थी। कुछ बच्चों ने तो ये भी कहा कि आप जो हमें वीडियो देते थे, यूट्यूब पर जो वीडियो डालते थे, या जिन लोगों ने हमारा ऑनलाइन कोर्स खरीद रखा था, आप भी क्लास चल रही है वो वो लोग भी कह रहे हैं आके कि भैया जैसी डिक्टेशन आप बोलते हो आप तो बहुत भारी बोलते हो, वहाँ तो बहुत हल्की, हमें लगा ही नहीं कि डिक्टेशन तेज़ है। ठीक, तो बिल्कुल भी परेशान मत होइए, लेवल सबका सेम ही रहना है। ऐसा नहीं है कि किसी दिन वो बहुत हल्की डिक्टेशन बोल देंगे, किसी दिन बहुत भारी बोल देंगे, ऐसा नहीं है। लेवल सबका समान रह के चलना है। ठीक, तो सबसे ज़्यादा जो बात ध्यान रखनी है आपको, वो यही ध्यान रखनी है कि टाइपिंग का आप बहुत ज़्यादा ध्यान रखें। कुछ दिक्कतें ये आ रही हैं, हमने अपनी वीडियो में बताया था, एक एक बात सोने की है हमने जो बताई। हमने कहा जब आपको डेमो मिल रही है, दो मिनट की डेमो आपको मिल रही है, हमने कहा था जब आपको डेमो मिले ना तो आप टाइप करके मत देखिए, आप स्मार्ट बन रहे हैं, टाइप करके देख रहे हैं। अब जब आप टाइप कर रहे हो ना कीबोर्ड पे दो मिनट की, तो ज़रूरी नहीं है कि जो की आपको देखनी थी वो की दब गई होगी, ज़रूरी नहीं है। हमने कहा था जैसे मान लीजिए ये वो हैं आपके बटन है, बहुत सारे बटन हैं, ये कीबोर्ड के बटन मान लो आप आठ, इसमें जब हम टाइप कर रहे हैं तो ज़रूरी नहीं इस बटन को हमने दबा के देखा होगा, इसे शिफ्ट के साथ भी दबाया होगा कि नहीं। अब क्या करना था तुम्हें, इस व्यंजन को दबाओ पहले, इस की को दबा के देखो ये कितनी तेजी से दब रहा है, आराम से दब रहा है कि तेज दब रहा है। जब आप इसको एक बार डेमो में देख लोगे ना कि मैं मैंने आराम से दबाया तो एकदम से दब गया ये, तो आप इसको दबा के देखो, देखो मैंने क्या दबाया था तो क्या ही छपा है कुछ और छपा। आप शिफ्ट के साथ दबाओ, क्या खे छपा तो मैंने खे ही छपा है कि नहीं छपा है। ऐसे करके एक एक की को चेक करो दो मिनट में, न्यूमेरिक की भी चेक करो, सारी की चेक करो, टाइप करने से मतलब थोड़ी है, सारी की चेक कर लो। अब बच्चे खुद कह रहे हैं कि मैंने तो जब मैंने टाइप की तो मैंने देखा था बहुत अच्छा कीबोर्ड काम कर रहा था, लेकिन जब मैंने टाइप की बाद में डेमो के बाद जब मेरा समय शुरू हुआ तो वो कीबोर्ड ने काम नहीं किया। तो हो सकता है कीबोर्ड ख़राब हो, लेकिन वो यही दिक्कत आई है। आप डेमो जब आपको मिल रही है ना तो डेमो के समय में एक एक की को छू के देख लो कि वो की सही से काम कर रही है या नहीं कर रही है, वो की गलत तो काम नहीं कर रही, तो आप उसको बदलवा लो। इतनी सी बात ध्यान रखनी थी। ठीक, तो ये सारी आपको ध्यान रखना है, सारी बातों का ध्यान रखना है। शॉर्ट हैंड में वो कह रहे हैं कि शॉर्ट हैंड में आ, अच्छा आप किसी के पास बैठे हैं, आप सोच रहे हैं उससे पूछ लें, पूछने की बिल्कुल गलती मत कीजिएगा। बाकायदे फ़ोटो खींच के सिग्नेचर हो रहे हैं, मतलब किसी भी तरह से आयोग बिल्कुल भी चीटिंग कराने के मूड में बिल्कुल नहीं है, कोई चीटिंग नहीं होने दे रहा वो।
तो अच्छा है ऐसी चीटिंग नहीं हो रही है तो, और जो लोग मेहनती हैं वही लोग लगेंगे। हम तो इस बात का स्वागत करते हैं आयोग की कि वो बहुत अच्छे से, अच्छा उनतीस अट्ठाईस तारीख को दिक्कत आई है, उनतीस तारीख में वो खुद समझा रहे हैं अब आयोग वाले कि भैया पहले मिनट में धीरे से टाइप कीजिए, आप उसको समझिए। तो आप लोग समझिए और बिल्कुल भी परेशान तो बिल्कुल मत होइए कि साहब पता नहीं भैया क्या होगा। आज आज भी एक दो बच्चों का फ़ोन आया कि भैया मेरे तो दिल घबरा रहा है, मैं कैसे करूं, कैसे जाऊं। हमने कहा दिल घबरा रहा है तो घर पे बैठो, हाँ दिल घबरा रहा है तो घर बैठ जाओ, तो हो सकता है तुम पास हो जाओ। भाई अगर वहाँ जाओगे तुम्हें डर लग रहा है कि वहाँ मैं पहुँचूँगा तो मैं फेल ना हो जाऊँ, तो घर बैठे रहो, तब तो पास हो ही जाओगे हंड्रेड परसेंट। आप पेपर देने नहीं जाओगे तो हंड्रेड परसेंट पास हो जाओगे। <laughs> आपको ये लगता है तो पेपर देने जाइए, ठीक है, और पेपर देने भी जाइए और अपना बेस्ट करके आइए, अनुभव मिलेगा आपको। दूसरी बात, ऐसा कोई गलत नहीं हो रहा है, बहुत अच्छे से वो तैयारी करा रहे हैं और बहुत अच्छे से वो लोग आपका एग्जाम ले रहे हैं। बस ज़रूरत है आपको समझने की, ठीक, समझना यही है। शॉर्ट हैंड जब वो बोल देंगे किसी से बात नहीं करनी है, अपना मैटर सेट करो। अगर मान लो आपको आधा घंटा भी मिला है तो आधे घंटे आप उस मैटर को पढ़ते ही रहो बार बार। क्या ज़रूरत पड़ रही है हिंदी लिखने की, आप एक बार पढ़ लिया दोबारा फिर पढ़ लो, दोबारा फिर पढ़ लो, चौ, चौथी बार फिर पढ़ लो। जब टाइप करोगे ना तो पंद्रह से बीस मिनट में छाप दोगे, जब उसको चार पाँच बार पढ़ लोगे तो। हाँ, क्या ज़रूरत पड़ी किसी दूसरे की। एक बार पढ़ा, कहीं पे आके एक शब्द नहीं उठा, दूसरी बार पढ़ोगे हो सकता है वो सेंस लग के उठ जाए और उठ ही जाएगा, आप ट्रेंड हो तो, ठीक। तो <laughs> आप उसको बार बार पढ़ते रहो और जहाँ परेशान करेंगे। अच्छा, हमने एक चीज़ और बताई थी, अपनी किसी एक वीडियो में बताई थी, हमने कहा था, कुछ लोग कह रहे थे कि सर हमारी स्पीड नहीं बन पा रही है, तो हमने कहा था पूरे दिन में जो आप मैटर लिख रहे हो दो से तीन या चार, हमने कहा था सुबह से लेकर शाम तक जो मैटर आपने लिखे कहीं कहीं भी, चाहे हमसे ऑनलाइन क्लास ले रहे थे उसमें लिखे, चाहे आपने कहीं पर ऑफलाइन क्लास में किसी भाई के पास लिखे, किसी भी टीचर के पास, तो हमने कहा था शाम को जब आप अपने घर जा रहे हो ना तो डिक्टेशन नहीं, कोई डिक्टेशन मत लिखो। हमने कहा था ये जो चार डिक्टेशन आपने पूरे दिन में लिखी, इन चारों डिक्टेशन को शाम को आप पढ़ो कि मैंने आज पूरे दिन क्या लिखा था। और फिर हमने ये भी बताया था कि सुबह जब आप कोचिंग पढ़ने जा रहे हो तो कोचिंग जाने से पहले सुबह उठ के फिर इन चारों डिक्टेशनों को पढ़ो। बताया था कि नहीं बताया था? आप पिछली वीडियो देखना, ये बताया था। हमने कहा भी था कि हर किसी ने तैयारी कराई है और सबने वेस्ट कराई है, जिसका जैसा अनुभव है वो अपने अनुभव अनुसार तैयारी उसने कराई है। हमारा अनुभव जैसा था हमने वो बातें आपको बताई। हमारा अनुभव था इस तरह की बातों का, हमारा अनुभव था टाइपिंग में पहले मिनट में बहुत आराम से टाइपिंग करो, ये हमारे अनुभव थे और हमने अनुभव आपसे साझा किए थे। अगर आपने उन पर ध्यान नहीं दिया है तो फिर इसमें अब इसमें तो हम कुछ नहीं कह सकते, हो सकता था आपके नसीब में कुछ गलत था। लेकिन अभी भी जिन लोगों की शॉर्ट हैंड की परीक्षा है, यानी मंडे को है या ट्यूसडे को है, एक तारीख को, दो को, तीन को, जब भी है, अट्ठारह तारीख तक है शायद परीक्षा, तो आप लोग इन बातों का ध्यान रखिए भैया। मैटर। और दूसरी बात, जब आप अब मैटर लिख रहे हो ना, तो आप बहुत ज़्यादा मैटर लिख रहे हो, फिर परेशान हो रहे हो, सर मैटर उठ नहीं रहा, मुझसे आउटलाइन नहीं बन रही। आप कम कर दो मैटर लिखना, या जो पुरानी डिक्टेशन है आपके पास, जहाँ पे भी आप पढ़ते थे या ऑनलाइन पढ़ते थे, तो पुरानी डिक्टेशनों को लिखो जो पहले लिख चुके हो आप, ठीक है, उन्हीं को लिखो। नई डिक्टेशन अगर कोई है तो उसको कम स्पीड पे लिखो। कुल मिलाकर के हाथ आपका ख़राब नहीं होना चाहिए, तेज़ी से आप डिक्टेशन मत लिखो, ठीक। कोई भी काम ऐसा मत करो जिससे आपको ऐसा लगे कि मैं फेल हो जाऊंगा, कोई काम ऐसा मत करो। और दूसरी बात मैं फिर दोबारा बता रहा हूँ, आप सारे हनुमान हो, आपको जामवंत की आवश्यकता है, वही मैं बनने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं जामवंत बनूँ और आपको आपकी शक्ति याद दिलाऊँ, ठीक। तो आप सारे हनुमान हो, शक्ति की आवश्यकता है याद दिलाने की। आप किसी वीडियो पर ध्यान मत दो, कोई यूट्यूबर कैसी वीडियो डाल रहा है कि कोई किसी बच्चे ने बताई तो वो उसी को फेसबुक मतलब यूट्यूब पर पोस्ट कर रहे हैं कि देखो इस लड़की को ये दिक्कत आ गई। तो गलत चीज़ें नहीं फैलनी चाहिए, सही चीज़ें फैलनी चाहिए। और मुझे नहीं लगता किसी भी यूट्यूबर ने ये बातें बताई हैं, और बताई हैं तो बड़ा स्वागत है सबका। हमने थोड़ी लेट बताई है पर हम बता रहे हैं, क्योंकि हमने इसलिए लेट बताई है कि हम पहले भी इन बातों को बता चुके हैं। तो इन बातों का आप ध्यान रखेंगे, मुझे उम्मीद है। और आगे भी शुभकामनाएं मुझे आप सबकी। आपके कॉल भी जब आते हैं तो बड़ा अच्छा लगता है जब आप बताते हैं कि भैया आपने जो तैयारी कराई बहुत अच्छी लगा और बहुत अच्छे से हमारा एग्ज़ाम हुआ है। तो मैं तो उम्मीद करता हूँ कि आगे भी जो लोग अब पेपर देने के लिए जा रहे हैं एक तारीख से लेकर के अट्ठारह तक या बाईस तक, तो मेरी उम्मीद है कि और प्रार्थना है भगवान से कि आप सारे लोग पास हों, कम से कम शॉर्ट हैंड में तो पास हो ही जाएं। फाइनल सिलेक्शन में जो होगा देखा जाएगा। और बिल्कुल भी आप परेशान मत होइए, बहुत अच्छी परीक्षा आपकी हो रही है। पहले दिन ही मैंने कहा था कि अगर लखनऊ में परीक्षा हो रही है तो बहुत अच्छी ही परीक्षा होगी। पहले दिन जो दिक्कतें आई हैं वो लोग भी परेशान ना हो जिन लोगों को दिक्कतें आई हैं, क्योंकि अभी कमेटी बनेगी, गलतियां कैसे कटनी हैं वो सारी चीज़ें बाद में पता चलेंगी। चलिए अब मैं आपसे विदा चाहता हूँ। फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर आपको कुछ बातें लगेंगी तो मैं बताऊँगा। तब तक के लिए आपसे विदा चाहता हूँ। नमस्कार, धन्यवाद।